प्रुदार मंत्री जी, एन आई के साथ बात करने के लिए धन्यवाद, नश्काल, आपको नवरात्री की बहुत बहुत शुपकामना है, और कोछी दिनों में देश राम नौमी का पर्वा मनाएगा, राम नौमी की बहुत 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 शुपकामना है, आपको भी, मेरा पह सेम्तालिस तक क्या कुछ होने वाला है और क्या ये चुनाव महज एक फॉर्मालिटी है। मैं समझता हूँ कि 2047 को और 2024 दोनों को मिक्सप नहीं करना चीज़, दो अलग चीज़े हैं। जब देश आज़ादी के पचातर साल अमुर्त महोसो मना रहा था। उसी समय मैं ये विशय सब के सामने रखना शुरू की आदाद से एक दो साल पहले। और मैं ये कहता था कि 2047 देश की आज़ादी के सौसागोंगे। स्वाभावी क्रूप से ऐसे जो माइल्स्टोन होते हैं वो एक प्रकार से नया उत्सा भरते हैं, नये संकल्प के लिए व्यक्ति को तयार करते हैं। और उस अर्थ में मेरा मत था कि एक मोका है, पच्चातर साल पर हम खड़े हैं, सो साल पहुंचने वाले हैं। इस पच्ची साल का सरवाधी को क्यों कैसे करें। हर इंस्टिटूशन हर कोई अपना एक लक्ष पड़ाएं। मैं अपना गाव का प्रधान हूं। 2047 तक मेरे गाव में इतना तो मैं करूंगा। RBI को मैं कारकम मैं काया। नभे साल गाव का तो मैंने कहां कि तो मेरे मन में 2047 ये भारत की आजादी के साल और देश में एक प्रेरना जगनी चाहिए। और आजादी के साल अपने आप बहुत इंस्पिरेशन है। किसी व्यक्ती के जरूत ही है। तो एक पार तो भो है। दूसरा है 2024 2024 ये चुनाव का हमारा जो करम है पांच साल का उसके हिसाब से आया हुआ करम है। और मैं मानता हूँ कि चुनाव अल्टूगेतर डिफरन थिंग है। एक तरफ इस चुनाव में आप देखते हैं। लोक्स तंद्र में चुनाव को हमने लाइट नहीं ले रहा है। ये एक बहुत बड़ा महा परवा है। और मेरा तो मुनत है कि उत्सव की रूप में मनाना चाहिए। उससे जैसे स्पोर्ट्स उसका जब फेस्टिवर होता स्पोर्ट्स के इवेंट होते हैं। वो स्पोर्ट्समान स्पिरिट को पैदा करते हैं। जब खेल का मादान होता है तो देखने वाले, खेलने वाले स्पोर्ट्समान स्पिरिट का एक एन्वार्मेंट क्रेट होता है। जो हमारे संस्कार बन जाते हैं। यह प्रणाव का यह माहूल अगर हम उत्सों में पलट दे लोको उत्सों बना दे तो हमारी लगों में डेमोक्राशी आने वाली पीडियों के रगों में बो संस्कार बन जा दी है और लोक तंत्र के लिए बहुत आवश्छख है कि लोक तंत्र इसरुप संविधान की सीमाओं मैं नहीं बंदना चाहिए हमारी रगों में होना सहिए हमारे संस्कार में होना चाहिए और उस अर्थमे में 2024 को देखता हूं यह वास है है कि हमारा 25 साल का बीजन और उसमें मैंने बहुत काम किया है और यह आज कर रहूं ऐसा नहीं है शायद मैं जो गुजरात में था तब इन दिशा में सोचता था अब देखिए 2024 का चुझाओ तो देश के सामदे काफसर है कि एक कॉंग्रेस सरकार का मोड़े और बीजेपी सरकार का मोड़े उनका पांट-छे दसक का काम दोंके लिए बहुत खुला मैदान चोड़ता हूं पांट-छे दसक का काम और मेरा सरफ दस साल का काम अगर कुछ कमिया होगी तो भी हमारी एफर्स में कमी नही रही होगी दूसरा मुझे दस साल में दो साल तो कोवीर की लड़ाई में जाना पड़ा और आफ्तर एफेक्ट भी बहुत था फिर भी आज हम कमपरेटिव देश को स्पीड कहो सकेल को दूसर महंगेर विकास की बात करें तो वो कहें सर्वसमावेश की बात कहें तो वो देखें हर परामिटर पर आपको कॉंग्रेस के मोडल से एक ऐसा मोडल नजरे आ रहा है कि हा इस रास्ते पर हम चलेंगे इतनी गती से और गती और बढ़ानी है मुझे अगले टम्में गती भी भढ़ानी है और स्केल भढ़ाना है वो तो मेरा लग्षा ही है दूसरा आप देखेंगे कि जब देश चलाने की देश्वासी जिम्मेबारी देते हैं तर आप सिंगल माइंडेट फोकस होना चाहिए देश देश के लोग दूरभाग्य से पहले की राजनिती कल्चर ने परिवार को कैसे मजबूत बनाना परिवार की जड़ों को कोई उखाड न दे उसी में शक्ती लगाते रहे हैं जब कि मैं देश मजबूत इसी एक लग्स को लेकर के काम कर रहा हूं मेरी सरकार पूरी उस लग्स को लेकर काम रहे हैं और जब देश मजबूत होता है तो हर को उसका बेनिफिशली संतोश अभव करता है तहां यार कुछ तो हो रहा है महरब तो कर रहा हैं इमानदारी से कर रह इन चिजों का इंपक्त होता है, तो 2024 ये चुनाव है, और चुनाव का म्मादान है, तो हम तिक अपने ट्रेक रेकॉर्ड को लेकर के गए हैं, और वे अपने ट्रेक्ड को लेकर के आए हैं. अब प्रदानमां कुछी आपने दो चीजों का जिकर किया जिसके बारे मैं पूछना चाहूंगी एक तो जब आर बी आई में जब आपने कहा 2014 वगएरा के बाद कर रहे थे तो जब आप कहते हैं कि ट्रेलर है आपके speeches में करने वाला हूँ तो एक कसबा होता है जो थोड़ा नर्वस होता है कि करने के आवाले हैं मोदी जी एक वह नर्वस होते हैं जो दूसरी जिनका विश्वास आपर पूर्ण तरह है वो सोचते हैं कि हाँ अभी और काम बाकी है और मोदी जी उसे अन्जाम देने वाले हैं, तो दोनों के लिए आप अगर हमें बताएं कि विजन क्या है कि 2047 तक किस तरह ये विजन सक्सेस्फुल होगा, क्या आपका गेम प्लान है? जब मैं कहता हूँ, कि मेरे मन में बहुत बड़े-बड़े प्लान है, और उसके लिए बहुत बड़े-बड़े प्लान है, किसी को डरने की जरूरत नहीं है, मेरे निर्ने किसी को डराने के लिए नहीं है, किसी को दबाने के लिए भी नहीं है, मेरे निर्ने देश के सरमांग विकास के लिए है, जन कल्यान के लिए है, देश के युवाओं के एस्पिरेशन को, मैं देर करना नहीं चाहता हूं, मैं समय बिगाडना नहीं चाहता हूं, उस अर्थ में मैं कह रहा हूं, दूसरी बात है, ज्यादा अतर सरकारों का स्ववाव होता है, यह मुझाज में रहत मैंने जादा से जादा करने का प्रयास किया है, सही दिशा में जाने का प्रयास किया है, फिर भी बहुत कुछ है जो मुझे अभी भी करना है, कि मैं देखता हूँ मेरे देश की कितनी आवशकता है, हर परिवार का सपना, वो सपना कैसे पुरा हो, यह मेरे दिन में पड़ा और इसलिए मैं कहता हूँ जो हुआ है वो ट्रेलर है आपको अच्छा लगा है लेकिन मैं बहुत अधिक करना चाहता हूँ उस अर्थ में उस माद को कहता हूँ दूसरी बात है कि 2047 का जो वीजन का सवाथ है एक तो मैं नंबे समय तक मुख्यमंत्री रह कर आया हूँ और मैं करता था कि बार बार चुनाओ आचार खहीता किसी भी राज में चुनाओ तो मेरे राज्य से तीस चानलीष सीनियर अच्छे अपसर अपजरवर के नाते जाते थे एक्शन ड्यूटी तो चानलीष पचास दिन तक वो भार रहते थे तो मुखे चिंता रहते थे कि मैं सरकार कान के सी चलो टकि बेच में ऐसे चुनाओ होते ही रहते हैं और मेरे उबजरवर जाते हैं तो मिय तो पिर मैरे स्चाँ मैं इसको भागता हूं कि मैं चुनाओ होगा तो अस पीर को भाए के रूप में नहींगा मैं आपस्वरों को पह्ले से काम देता ओए अगली सरकार के कि अग्भी आएं मैं उस समय भी सौजीन कांन करता था कोुछना था मुझे अभी तो चुनाव हberg होई रहे रहें अभी जनी डेजल झाएं और आप सौधीन का प्लैन्कान बना नहें मैं जुज़्ू किया और दरसल मैंने कैसे किया कि मैं पिसले तो साल से 2047 को दिहान मेरक्के काम करता है और उसके लिए मैंने देश भर में लोगों के ओपिनियन माझे, सुझाव माझे, साइद 15 लाग से अधिक लोगों के मैंने सुझाव दीये हैं कि वो आने वाले 25 साल में हिंदुस्तान को कैसे देखता चाहते हैं और मैंने सभी आनो इंपूट दिया फिर मैंने अधिक लिए की मदर ले कर गए उसको सब्जेक बनाया अभी मैंने टेक्नोलोजी का उच्छी का भर्पूरू किया मैंने हर विभाग में अपसवरों के एक डेडिकेटेड टीम बनाई कि इस पर काम किये कैसे हो सकता है अगली टॉन के एप कि कौन सी चीजे डुएबल हैं कौन सी चीजे डुएबल नहीं लेकिन इसमें कुछ छुपा हुआ नहीं है मेली मिली जाएगा धुछा मैंने कहा कि मैं चाहता हूं कि इजो मैं डॉक्कुमें बना रहा हूं जो मेरा वीजन है लेकिन वो विजन मोदी की बपोती नहीं है, वो 15-20 लाख लोकों के विचारों को उसमें समाहित के प्रकार से इसके ओनर्जिप देश की है, 15-20 लाख लोग इंपुट देते हैं, मतलब पुरा देश दे रहा है, मैंने क्या किया है, कि मैंने उसको अभी डॉक्युमेंट की र पर काम करें, इस टेट को क्या लगता है, क्या हो सकता है, क्या नहीं है? और बुरा देश, यह देश का है, यह भाजपा का नहीं है, यह काम देश का है, फिर मैं नीटियायो की मिटिंग उडाओगा, उसमें इस पर व्यापक चर्चा करूँगा मुख मंत्रों के साथ, और दूसरी जब मैंने अफसरों को कहा है, अभी जो हमारे सामने चीतर बना है, जो कुछ भी इंपुटाइश का दर, मैंने अपने इंपुट दिये, उसमें से मुझे तीन हिस्सों में काम करना है, एक, बीजेपी का जो मैनिफेस्टों आएगा, उसमें से करणिये काम अभी उसमें क्रिटिकल इंपुट चाहिए मुझे, मैं ऐसा नही मानता हो कि सब कुछ मुझे ही समझे और मुझे ही दित्कार है, कोशिस मैंने भारी के, मैंने काफी समय लगाया इसमें, उसको मैं तीन हिस्सों में बाटा है, एक पत्चीश साल, उसके लाइट में मेरे ने कर दिया है, क्योंकि मैं एक मिनिट भी घवाना नहीं जाता हूँ जी, अब आपको याद होगा, प्वेंटी नाइटीन में, बहुत कम लोगों को ध्यान देता है, उस समय में मैंने सो दिन का काम दे कर के चुनाओ के मैदान में बगाया था, और जब वापिस आया हम, वेड्यी ड़र आपल में में मैं हमने सो दिन मि कर दिया, बैंकों का मर्जड बहुत बड़ गाम थाे, हमने सो दिन में मैं इतना ही नही पशू का टिका करन क्या कि ये कोविड के टिका कर दे खनी के मैं इटेस में पहली और करीendum 15,000 क्रोड रुप लगा कर एग पश्षूओं के टिकाकन के बड़ अभ्यान चला रहो और मैंने उननीश में पहले सो दिन में किया था तो मैं सो दिन क्या काम करना वो हैफाजर नहीं करता मैं बिल्कुल प्रानिम करके उसको अधर पर आगे चलाता हूँ कि अधरि mentally की आति नहीं किया है जो बहुत ही लोकुप्रिय हो गया है मोधी की Guarante अब शुनाव के वक्त कई लोग कह रहे हैं कि क्या अमीद्वार जो है वो नॉट इप्वोट तो सिर्मोधीजी को जा रहा क्योंकि अधरि घरंटी है चुनाव में बूथ लेवल का कारकरता भी इंपोर्टन्ट होता है। कैंडिडेट भी उतना ही महत्वपुन होता है। और इसलिए ये कह देना तो और किसी का महत्वप निये होता है। वरना इतना बड़ा चुनाव हो ही नहीं सकता है। तो बहुत महत्पा होता है, जहां तक गारंटी का सवाग है, आज हमारे हाँ दुर्भाग्य से, शब्तों के प्रती जो कमिट्मेंट होना चाहिए, वो एक प्रकार से लग रहा है कि तो चलते का नामगाडी कुछ भी बोलतों, कहीं पर भी बोलतों, कोई जिम्मेवारी नहीं अब आप देखा होगा हिन दिनों, एक नेता जी के है, तुराने धेर सारे विडियो बाजाय में घुम रहे हैं, और उनके एक विचार से दूसरा विचार के तना कॉंट्राडिक्टर ही है, अब लोग एक साथ देते हो का, अरे, यह आदमी एक तना हामे मुरग बनाता था, अब आख में दून जोकता है, अभी मैंने एक नेता का बाशन सुना, उन्हों ने कहा, एक जट्टे में मैं गरीबी हटा दूँगा, अब जिनको पांच पांच शेशे दसक देश का राज करने को मिला, बो जब आज कहेंगे, कि मैं एक जट्के में गरीबी हटा दूँगा तो देश होता है, क्या बोल रही है? तो मुझे लगता है, पॉलिटिकल डिडर्शिप की क्वेस्टेनिबल होती जा रही है, ऐसे मैं प्राण जायरू बचन न जाये, ये महान परंपरा से हम निकले हुआ हुआ है, मैं मानता हूँ नेताओने ओनर्शिप लेनी चाहिए, ज ये कोई करेगा ऐसा करेगा ऐसे नहीं चल भाए है, और उसमें से मैंने बल दिया है, गारंटी का, मैं कमिटमेंट भी करता हूँ और उसका मैं ओनर्शिप ले रहा हूँ, और जब ओनर्शिप लेते हैं, तो देश को बरोसा होता है, आज आप देखिए, कि हम जो बात कहते हैं, उस पर लोगों का भरोसा है, तीन सो सत्तर हटाओंगा, भले हमें पार्टी का जन्म हुआ तब से हम कह रहे था, मारे शांबर साथ मुखर जी ने बली दान दिया था, लेकिन हम उस पर पक्के मन से लगे हुए थे, जो मेरा मोका आया, मैंने पूरी हिम्मत दिखाई, तीन सो सत्तर गई और आज जे कहिमु कश्मिय का भागे पदल गया, तीन का लाग, कितने ही चीजों से गुजरा, पुलिटिकल लीडर सिफ ढर गई, लोकों का रह भी इनके भरोसा करें, यह तो एक बार एक बोलते हैं, दुसरे लोगों का भरोसा तब बनता है, तहें को य जाना भी है तो जिम्मेवरी लेकर के जाएंगे, कि यह था, मैं सोचा था, नहीं कर पा रहा हूं, मैं जा रहा हूं बापिस, लेकिन भरोसा बहुत बड़ी तापत होती है, और भारत जैसे देश में, यह भरोसा को मैं अपनी जिम्मेवरी मानता, और इसलिए मैं बार बार गारंटी यह कहता है, मोधी जी आप भरोसे की बात करते हैं, जब ही हमारे कैमरा टीम जहां भी जाते हैं, वो सब यही कहते हैं, कि जो मद्दाता हो या कैंडिडेट हो, वो सब यही बात करते हैं, मोधी पर भरोसा, तो, have we come to this situation, जहां पर पहले होते थे, बोला जाता था, कि इंदिरा इस इंचया, इंटिया इंदिरा और अब है मौधी भारत, भारत इस इल मोधी, क्या हुष लवल पर पाँच का हैं, ऐसा है कि देश यह कहता है, और जो मा फुद भी फील करता हूं, कि यह मा भारती का बेटा है, यह मा भारती का संतान है, उस से ज्यादान होते हैं नहीं मेरे लिए बोलते हैं भार्प मा का संतान है मा की सिवा कर रहा है तो इतना ही बहुत है मैं राम मंदिर प्रान प्रतिष्ठा की बात करती हूं इसको एक राजनेतिक रंग नहीं चड़ना चाहिए था लेकिन हो गया है और जब इलेक्शन आ गये हैं तो फिर चाहे ओपोजिशन हो या बीजेपी हो एक दूसरे पर आरोप लगाते हैं तुम पापी तुम पापी कॉंग्रेस कहती है कि इसका राजनीती करण बीजेपी ने किया इसलिए वो पापी है बीजेपी कहती है कि नियोता देने के बावजूद और इसको आज की घटना हो समझे जब हमारा जन्म भी नहीं हुआ था हमारी पाल्टी पैदा भी नहीं हुए थी उस समय अदालत में इस मामला निप्टाए जा सकता था समझसा का समधान हो सकता था भारत विभाजन हुआ तो विभाजन के समझ ये ताह कर सकता है चलब इतन इसा हथियार हाथ में है जो हथियार वोट बैंक पोलिटिस्क के लिए मजबूती का एक दाव है इसको पकड़ के रखा गया और बार बार उसको भड़काया गया अब जब ये अदालत के अंदर मामला चल रहता है अदालत में अभी जज्मेंट ना आए वहां तक पोशिश होना चाहिए तो हमारा सवगदान के लिए हुआ ऒा मारी थी जखिए तो एलंग दालना ये क्यों क्यों के लिए ये राजनीती हरथियार ऐसे लोगों के घिए और इचियो राम बंदर का रहा है तो में मार देगे एचा कर बोट बैंक बनाने वेसे एप अब हुआ किया राम मंदिर बन गया, तो उनके हाथ से वो मुद्धा ही चला गया, अब वो किसो को डराना नहीं पा रहे हैं, राम मंदिर आ जाएगा, आ गया, कुछ नहीं हुआ, आग नहीं लगी कोई, दूसरा इंकी प्रकृती है, अब सोमनाथ मंदिर से लेकर कर अब तक से लेकर के ही देश में वो अपनी बाते हैं, सोमनाथ मंदिर को क्या पॉर्ण थाप्रण साधार प्रटेल से, डॉक्टर राजयन जबाभू को जाना था, वहाँ तो ना जंग संग थान और भाइसान आरेश थान नहीं लड़ाई थी, लेकिन नहीं बना करती है जाने जाने सचपुच में तो आपको घर्म होना चाहिए, कि ये रामंदिर निर्मान करने वाले जो भी लोग हैं जिन्नों संगर्श की किया है, वे आपके सारे पाप भूल करके, सारे आपकी गुना भूल करके, घर में आगर आपको निवाइट कर रहें, और नए से भवार शूरू कर करना चाहते हैं, आप उसको भी उस पुराने मिलाद से ठुकरा दे, तब लगता है कि आपके लिए वोट बैंक एक बहुत बड़ी आपकी मजबुरी है, और उस वोट बैंके चलते इस प्रकार की चीज़े होती रहें, और ये किसे को नीचा दिखाना, किसे का अपमान करना ये अपना अधिकार मांते हैं, और ये तो नामदार है, हम तो कामदार है, अब मैं नौर्थी जाओं, बहां के लोग कोई कपड़े पहना दे, मैं पहनता हूं, उसकी भी मज़ा कुड़ाना, यानि हर चीज की मैं तमिल लादू जाओं, दूंगी पहनूं, तुर को लगता ये मैं मानता हूं ये न राजनीती का भीश हम लोगों के लिए है, न होना चाहिए और न कभी खोगा हूं, हमारे लिए इत्यभरता आस्था कभीश है और ये कोई प्रभू राम का समन्ध कोई मेरे कारकारमा नहीं हाया है, हाजारो साल से और दुनिया के अनिक देशों में जब ये राम मंदर का निमंतरन देने के लिए तरसकेले क मुझे आये, उन्होंने फुकरा दिया, मैं सोचने लगा इतना बड़ा मुझे दाई को दिया जा रहा है, मैं अपने आपको योगे क्या कैसे करूँ, अपने आपको योगे कैसे बढ़ाऊ, तो मैंने कुछ लोगो कुछ जानकार लोगो की, मेरी स्पिरुचल लाइप से जुड़े हुए कुछ लोगों को मैंने पूछा कि भही मैं इसको एक प्रधान मंदर के रूप में इस कारकम को लही लेता हूं, एक राम भक्त के रूप में करना चाहता हूं, मुझे क्या करे, उसमें से मुझे सुझ जावाया, सुझाओ तो बहुत, लेकिन मैंने फिर कुछ अध्यन भी किया, और मैंने मनोमन तहीं किया, कि मैं ग्यारा दिन का अनुस्ठान करूँगा, और मैं जमीन पे सोता था, नर्गल के पानी पर रहता था, और तहीं किया, मैं रभुराम जहां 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 गए थे, उसमे जहां भी मैं जहां सब्क का प्रयास का गड़ा और वहां पना जमन में घाया, और शीरंगम मंदिर में गाया, और कम रामायन का मैं पाट किया वहां, तब मुझे वहां कि भीने लोग ओना रच्छाव पहले, जब कम रामायन के रचना हुई, तो पहला पाट इसी और देखा तब के आख में आशू थे, यह जो मैंने अनुभूती किया है, साउथ में खास करके है, यहां बैठेवी लोकों का अंदाज नहीं आए गाजी, कि क्या भक्ती है, क्या अस्था है, और कितनी पवीतरता है उसमें, मेरा कारकाम नहीं था, मेरा काम आशा बैक्ति वाह में अनुछ कर रहा था तो मेरे लिए शायद मेरे स्पिरिचल जर्नी की एक बहुत बड़ा महत्पुनि एक गटना में लिखता हूं और रामंदी प्रान्त प्रतिष्टा को मैंने बहुत गंबिल लिया था जी मैं एक इवेंट के रुप में लिया थाजिए परले वो इवेंट नहीं है वो था जिए लिए वो एक स्पिरिचल मुवमें ठाग के लिए मैं माम्ताम मुझे दिख्था तो पांटसो साल का संगर मुझे लिखत ते क्सोचारी करोणों की संग्ड़ा सपने और देश के गरीब गरीब लोगों ने पाई पाई देकर के मंदिर बड़ा है जी यह मंदीर तीन चीजे में देखता है एक पांट सो साल का अविरत अखन एक निष्ट संगर्ष लाखों लोकों का एक काम के लिए बलीदान दूसरा लंबी नयाई प्रक्रिया इतने सालो की नयाइ प्रकिरण और नयाइ प्रकिरण के हर तराजू से तूल करके निका हुआ अगर कॉक्षी के इतने सालो की नयाइट प्रकिर अर निये बहुत बड़ा और छोथा हिंदुस्तान के कोटी कोटी लोगोंने एक एक दो तो पाजब रुपय जो भी दे सकते हैं जेकर के मंदीर बनाया है यह मंदीर सरकारी थे जाने से नहीं बनाय है यह एसे पहलू हैं कि जो भारत के स्वाभिमान को, भारत के सामर्थ को, भारत के सपनों को, भारत के संकल्प को और भारत के आने वाले पीडी को भाहत बड़ी प्रेना देने वाले हैं. हम दक्षिन भारत की बात करते हैं, तो पहले मैं दक्षिन भारत के कुछ मुद्दों के बारे में उठाऊंगी. BJP का एक ऐसा नेता तमिलनाडू में उभर के आया है, जो इसके लिए मीडिया इटेंशन काफी कुछ आ रहा है, वो है अन्नम अलाई जी. तो वो काती कॉन्फिडेंट है कि तमिलनाडू में BJP को डबल डिजिट फिगर आएंगे, तो क्या ये उनका ओवर कॉन्फिडेंस है कि आप भी तमिलनाडू इतनी भारी जा चुके हैं? पहली बात है कि कमिलनाडू जनसंग के जमाने से और भारती जनताब बार्टी, मैं कहता हूं पाँच पाँच पीडी हमारी इस विचार के लिए भाँ खप चुकी हैं, तो एक निरंतर काम चला है, जब कॉंग्रेस से लोग निराश हुए तो पादेशिक पक्षों की काम काज देखा है, अब लोग निराश हो गए, निराशा के इस माहूल में उन्होंने दिल्ली में भाजपा की सरकार का मोरेल देखा, हिंदुस्तान में अन्य राज्यों में भाजपा की सरकार का मोरेल देखा, देश भर में जो तमिल बंधू रहते हैं, उन्होंने अपने बताया भी हम जिस राजी में रहते हैं वह तो यह हो रहा है तो लोग स्वाभावी कमपरिजन करने लेगी कि जो हवा खड़ा किया गया था यह तो अच्छा काम कर रहा है अब जैसे मैंने तमिल काशी संगम किया तो तमिल नादू में देम के पार्टी वाले लोग यह तो पा अब जादा ऐसा नहीं है तो बहुत डेवलोप दिखता है बडी प्रगदी हो रही है इत्यों नेट वर्क दिखता है तो शोचने का तरीका बदले लगा और उसके कारण दीमके के परती जवरदस गुस्सा पड़ा हुआ है और कलपना नहीं कर साओ इतना बड़ा गुस्सा पड़ा हुआ है ओ गुस्सा पड़ा है डायवर्ट हो रहा है बीजेपी की तरफ पोजिटिव बे में और अन्नामला ये बहुत अच्छे आर्टुकलेट है यंग है बहुत ही अपनी IPS केडर में है बहुत बड़ी प्रतिश्थित नोकरी छोड़कर के आये हैं दूसरा कि तो जिनगी बन जाते हैं तो वो बानने नहीं गया वो बीजेपी माया तो लोग आप आप यार ये बीजेपी में गया है मतलब कुछ मेटल है कुछ अच्छे इरादे वाला इंसान लगता है तो स्वाभाई गुरूप से उसके आकरशन का केजर बना है और मेरी पार्टी अगर हम बात करें तो तमिलनाडू में बीमके ने कहा है कि उन्होंने काफी बयान दिये हैं सनातन के खिला और वो तो काफी अर्से से करते आये हैं काफी दशकों से उनका आंटी सनातन पोजिशन रहा है लेकिन अब जो है वो लोग थोड़ा बहुत आक्रोश दिखने को मि तो आप क्या समझते हैं कि is it because of awareness कि लोग बीजेपी की तरफ मुड़ रहे हैं या फिर सनातन के खिलाव जो उनके स्टेटमेंट से वो बाकी राजों में भी यह थैल रहा है अब मैं इस स्वाल को जड़ा अलग तरीके से देखता है स्वाल में कॉंग्रेश को पोच्छना चाहिए जो कॉंग्रेश जिसके थाथ किसी जमाने मात्मा गांदी का नाम जोड़ा हुआ था जो कॉंग्रेश जहां इंदरा गांदी जी इस गले में माला खुलयाम पहन कर के घुमती ती सवाल कॉंग्रेश को पूछना चाहिए कि तुम्हारी क्या मजबुरी है कि सनातन के खिलाप इतना जहर उगलने वाले लोगों साथ तुम क्यों बैठे हो भई क्या तुम्हारी राजरीती अधुरी रह जाएगी क्या यह कॉंसी कॉंग्रेश की सोच विकृूती आ रहे हैं कॉंग्रेस में इस जिंता का भिषय है बीम्क का तो जन्म शायद इस नफरत में पादा हुआ होगा और दिरे दिरे वो नफरत का खेल भी उनका लोग स्विका अपना मुल्क केरेक्टर खवा गवादिया है क्या जब समिधान सभा में जो लोग बैठे थे जाता तर गांधियन लोग थे जाता तर कॉंग्रिस की विचादारा से जुड़े हुई लोग थे और पहला समिधान बना उसके हर पेच पर जो पेंटिंग है वो सानातन की ही प और आज सनातन को इतनी भैंकर गालिया देने की हिम्बत हो और आप उनके साथ चुनाओ की राजरीती करें उनके साथ मंच साजा करें मजबूरी कॉंगरी की ये देश के लिए चिंता कभीश है और जो तमिलनाडू के मुख्य मंत्री और कुछ और दक्षिन के मंत्रियां है मंत्री हैं मुख्य मंत्री हैं वो कहते हैं कि जो दक्षिन है वो अलग एकाई है उत्तर अलग एकाई है दक्षिन भारत और उत्तर भारत और बीजेपी जो है वो दक्षिन भारत में सेंध नहीं कर सकती रावल गांदी ने तो संसद में भी कहा था कि आप अगर पूर उस से पूरे एरिया में बीजेपी सेंध नहीं कर पाएगी दो अलग इकाई है क्या दक्षिन भारत और उत्तरभारत पहली बात है भारत बहुरतना वसुंद्रा है भारत विविदताओं से भारा हुआ देश है यहां रेगिस्तान भी है यह समुदरी तड भी है यह हमालाई भी है यहां गंगा के पड़ भी है और कावरी के पड़ भी है तो भारत को टुकड़ों में देखना यह भारत के प्रती नासमझी का पढ़नाव है अगर यही भाव होता अगर आप हिंदुस्तान में देखे प्रभू राम के नाम से जुड़े हुए गाउं कितने सब से ज्यादा काहा है तो तमिल नादू है इतने सारे गाउं के नाम है कि उसमें राम तो होगा ही होगा अब इसको आप कैसे अलग कह सकते हैं किसको गले उतारे गया लेकित भारत के विवित्ता है पंजाबी जैसा होगा ऐसा नागालें का वेक्ति नहीं होगा गुजराती जैसा होगा व हमें गुल्दवस्ता ऐसा है भारत का जिम हरेता अपना फूल दिखाएगे, यह भा होना चाहिए। कॉंग्रिस कहती है कि बीजेपी और खासकर मोदी जी इस विवित्ता को अप्रीशेट नहीं करते हैं एक रंग में ढालना चाहते हैं और अगर चार सो सीट जो आप कह रहे हैं अगर वो आ जाता है तो सम्दिदान रद हो जाएगा एक ही भाषा एक ही रहन सहन एक ही तरीका हो और वो है जो मोदी जी कहेंगे मैं समझ नहीं पाता हूँ कि जो वेक्ति वेन में जा करके पहली बार जुनिया की सबसे पुरातन भाषा तमिल भाषा का गुर्गान करता हो कि साधार पर उस वेक्तिव को आप ऐसे आरूप लगा रहे हैं मेरा तो मत है और मैं जब कपड़ अलग अलग राज्य के पहनता हूँ तो उनको परेशाली हो रहे हैं मुसिवत उनकी है कि वो एक थांचे में जेश को डालना चाहते हैं हम तो बिविधिता की पूजा करते हैं हम बिविधिता को सेलिपरेट करते हैं और मैं हम को के हरे को के दॉप्जा सेम ने कहां कि भई हैं मातर सैसले ने के भई करते हैं मैं मातरु भासा को सेलिप्रेट कर रहा हूं है उसका महाटम है बढा रहा हूं भुझ यह ए अबेências सान चाहते साथ गाड़ा तो इसधी अगी हरे किसे किर डूबरेब्व भण मैं इसका महात्मे बढें बढा रहा हूं अभी अभी आप क अपनी मात्रू भासा में सिगनेचर करो, इतना तो गर्व करो, अब मैं तो विविदता को लाने की कोशिश कर रहा हूँ, अब उनको आरोप लगाने हैं, क्या करेंगे? कुछ मुख्य मंत्री हैं, वो कहते हैं कि उन्हें सेंटर से सहयोग नहीं मिलता, दक्षिन के भी कुछ मुख्य मंत्री हैं, आप भी मुख्य मंत्री रह चुके हैं, अब प्रधान मंत्री हैं पिछले 10 साल में, क्या कोपरेटिव फेडरिलिजम को लेकर आपके विचार बदल हैं जब आप मुख्य मंत्री थे और जब अभी आप प्रधान मंत्री हैं, दर असल और क्या उन्हें नहीं मिलता सहयोग? दुर्फा के हुआ है कि जो रिजिनल एक्सपरेशन सोटे हैं, उसको सबसे जादा तबज्जु देनी चाहिए, कि मेरी पार्टी की फिलोसॉफी है, अगर आप रिजिनल एक्सपरेशन जो हैं, उसको नकार करके विक्सीद भारत का सफना पूरानी कर सकते हैं, दूसरा, मैं गुजरात में लंबे समय तक मुख्य मंत्री रह के आया हूँ, और मेरा सहुबाग है कि देश मां में पहला प्रधान मंत्री हैसा हूँ, कि जिसके कर दूसरा को राज्य के मुख्य मंत्री का इतना बड़ा अनुभ हो रहा है, तो एक मुख्य मंत्री के नातेश, क्या पेक्षाय होती है, क्या प्रधा होती है, उसको मैंने भली भाती जहला है, समझा भी है, और इसलिए मैं कता ही नहीं चाहूँगा कि मेरे देश का कोई र क्या नहीं करख तो वो भी मैं करने जहना है, क्योंकि मुझे देश बनाना ऺारे. दूसरा मैं गुजरात था तब ही मेरा मंत्र था यहां सरकाई रु पाप टै तब ही मेरा मंत्र था बारत के विकास के लिए गुजरान का विकास मैं गुजरान का विकास करूँगा क्यों? क्यों मुझे मेरा देश का विकास करता है हमारे देश में वाताओं बना चाहिए और हमने एस्पिरेशनल डिष्टिक की कलपना की और राजय में हमने का अभी यह राजय के परामीटर के बरावब रहे हैं, वारत्वकानी आडद बनाई उसकी मदद की. सभी राजयाज हमारे एस्परेशनल डिस्टिंग में वे एस्परेशनल बाग में मिलकर के हम काम करते हैं और बहुत अच्छे परनाम नजना रहे हैं अब आप कॉरोना देखिये है मैने इतनी भाहर चीप मिनिस्टर से मिटिंग की आए 20-25 पार और हर चीज में सम मिलकर के नेरने करते हैं, तो हम सांथ मिलकर के चले, तो हम कोरोना के जंग को जीतने में सभर विये, और मैं पबलिकली कहता हूं, कि कोरोना के लड़ाई में भारत के सभरता का खार, मैं सभी राज्योका भी उतना ही योगदान है, मैं रकेज़ करता हूं, और इसलिए, और इसलिए मैंने हमेशा कहा है, को देश को आगे लिए जाना है, तो मैं कॉम्पिटिटिव कॉपरिटिव फेडरलिजम चाहिए. हमारे हां परदा होनी चाहिए, तंदुर सपरदा होनी चाहिए, विकास की. तब जाकर गे अब टेके G20, के जीटवैंटी टीली में कर सकता था मैं अचलिक लेया हिंदुस्तान के हर ़ाज में G20 समिट किया, क्योंकि हर राज में G20 को सबसे जादा आउसर मिले लोगों को तेखने का राज को देखने का आउसर मिले राज को अपना एक्सपोजर के लिए यह ग्लोबल प्लेटफॉर्म मिल जाए? क्यों? क्योंकि मैं चाहता हूँ मेरा देश का हर कौना मेरे लिए देश ही है. मोदी जी दो सवाल G20 को लेकर मैं पूछना चाहती थी आपसे एक तो वो जो क्लासिक शॉट था ना वो प्रेजडेंट बाइडन और प्रिंस सल्मान जो हैंडशेक वाला जो शॉट उसके बारे में एक दूसरा वेस्टर मीडिया में बहुत से आर्टिकल आते थे उस वक कोई कंसेंस होगा नहीं, डेकलरेशन होगा नहीं पर हो गया डेकलरेशन तो ये दो इन दोनों चीजों की बैक स्टोरी बताईए एक तो आपने वो हैंडशेक कैसे करवाया और दूसरा डेकलरेशन कैसे हुआ एक ग्लोबल गुड जब उसके लिए क्राम करते हैं और अपने नीजी कोई इफ्स और बट्स नहीं होते हैं तो आप दुनिया को ओन बोड ले सकते हैं और मेरी कोशिश ये थी कि मुझे बताईए भी आखिर कर जी एट और जी ट्वेंटी पैदा कैसा हुआ जीन मुद्धों को लेकर के पैदा हुआ तो उस मुद्धों से हटना में और उसमें सब मेरे से कण्विन्स हुए है सब भी कुछ लोगों से मुझे व्यक्तिक बाद इतने की ज़रूरती मैंने वो भी किया कुछ शद्धों की किसी की आगरे रहते थे उनको मैंने संधाने क प्रयास किया दूसरा मेरा इरादा था कि मैं लास्ट दे लास्ट सेशन में नहीं करूँ गा इसको इतना जल्दी करूंगा कि लोग सर्प्राइज कर जाएंगे और इसने मैंने दूसरे दीन पहले ही सत्र मैं डेकलरेशन बादा काम पोड़ा कर दिया तो जो नेगेटिव अनुमानों के आदार पर साराथ G20 गसिटी की कोशिश होती थी मैं इसको किसी भी अहरत में चौका देना चाहता था तो तो ताट बाद मैं स्ट्रेजी और उस्ट्रेजी सफ़न भी और मुझे खुशी है जहां तक दुनिया के उन उन देशों को क्यों लाई साथ कैसे स्ट्रूट किसने बनाया कैसे बना कोई हिस्ट्री अवैलेबल नहीं है स्ट्रूट चल पड़ा और यहने इवालूबा दूरी देगे हम लोगों ने के जो आयमेशी की तरिसा में हम गए हैं यह बहुत बड़ा गेम चेंजर बड़ा है और आने वाले हजारों साल पुश का इंपेट रहा है और उसमें मैं सब को विश्वा हुआ कि भई हाँ यह तरीका है उसमें गर्भ कंट्रीज का भी पॉजिटिव और प्रोएक्टिव रोल था भारत में अच्छी भूमी का निभाने का भारत को आउसर मिला व्येस यूरोप हमारे साथ थे और सब को लगा कि कॉंक्रीट पॉजिटिव आउटकम निकलेगा तो हम उसको लेकर के मिल थे तो उसमें स्वाबायूद था कि साओधी किंग और प्रेजेंट बाइडन और दोनों के साथ मेरी अच्छी मितरता है तो मैं किसे का भी हाथ भी पकेड सकता हूं किसे के बात भी किसे के परस्नाल अच्छी मितर हुए हैं उसके लिए बहुत पर लोग कहते हैं कि इस बिकॉज आपको समान भी दिया गया था वहां पर तो चाहे इस्ट एश्या हो या वेस्ट एश्या हो इसमें परस्नालिटी पॉलिटिक्स कहां तक इंपॉर्टेंट है कि आप उनके जो राश्ट्रपती हैं या प्रधान मंत्री हैं उनके साथ आपका वाइबिंग होता है आप उनके साथ बातशीत करते हैं और फो फिल्टर डाउन होता है फिर कहां तक इसमें परस्नालिटी पॉलिटिक्स भी है मैं सबनता हूँ कि इसके अलग-अलग भीव हो सकते हैं और सब सही हो सकते हैं एक मत्स टॉंग है कि परस्टनाइटे कल्ट या परस्टनल रिलेशन यह बहुत ज्यादा इन चीजे मैंने ही डा रहे हैं एक मत्स है स्टॉंग मत्स है मुझे लगता है कि हमारी डिप्लोमसी अगर प्रोटोकॉल में फसी रहेगी तो हम परफॉर्म नहीं कर पाएंगे डिप्लोमसी की ताकद भी इनफर्मल में भी है, पोटोकॉल में ही इसा नहीं है, पोटोकॉल में ज्यादा पोजिशनी होता है, पहले कौन आएगा, पहले कौन हाथ मिलाएगा बगेरे, उसी में समय जाता है, तो मैंने सुरू से देखा कि भई, जैसे मेरी शपत हुआ था, बड़ा इंटरस्टिंग है, मैंने ताही किया कि मैं सार्क देशो को, 2014 की शपत है, 2000, पहली भार बट, सार्क देशो को बना रहे, का मैंन में विशार आया, और उसके पीछे काना नही था क्यों मेरा चुनाव प्रचार में मुझ पर आरोक एकी था, कि ये मोधित्यों के रा तो मुझे लगा इनको एक ही एक्षन से मुझे जवाब देजाना चाहिए, बोलने की जरूते हैं, तो मैंने सपत सभारों में साख देशो को बड़ाया, उसके पले मैंने बैग चैनल से उन सब से सहमत दे ले ली थी, ऐसा तो नहीं हो सकता कि ये कोई, और सब लोग आये, म और मैंन सारी चीज़ों से बिलकुल नया था, बिलकुल अनविग्य था, लेकिन बाइलेटरल सब के साथ होना था, जब हम लोग लोग हैं, तो मुझे सम्झाया सब प्रोटोकल वालों सब ऐसा होगा, वाएंगे, आप ऐसा होगे से, जब समय हुआ अना से, मैंना का ऐसा कर तो मैं बाहर जाता हूँ उनको लेने था लिए, तो सारी सिस्टेम हिल गई था, अपने प्रदान मतरी गेट पर जाएंगे, सारी मेरे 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 प्रोटोकल की जो दुनिया थी ना, उसके लिए वो पहला ही दिन बड़ा गजब पता और मेरे लिए वो एक एक्श प्रोटोकल में बंधने के बजाए, पर्फॉर्मस पर फोकस करके, डिप्लोमसी के लिवल को सिफ कने का प्राइस किया हूँ और उसमें मिचे सफलता मिली है। President Obama, President Biden, President Trump इन पीनों के साथ आपने काम किया हूँ है और इंडिया-U.S. relations एक अपवर्ट ट्राजेक्टरी पे हैं, लेकिन बहुत से मुल्क हैं जो भारत की अपवर्ट ट्राजेक्टरी से परेशान होते हैं, ये इडिज अंडिस्टूट की ये है जैसे की चाइना, क्योंक मैं सिर्फ उधारन के लिए चाइना दे रही हूँ, लेकिन हमारे इर्दगिर्ट जो मुल्क हैं वो भी थोड़े असमंजस में हैं कि भारत की ट्राजेक्टरी इतनी उपर इतनी जल्दी जा रही है, क्या हम अपने नेबर हुड को अपने सक्सेस स्टोरी का हिस्सा नहीं ब इस्ट, तो जो हमारे इस्टन पार्ट के जो हमारे आश्यान का कंट्री के देश है, इसमें अमने एक्टिस पॉलिस लिया है, यहां नेबर हुर फ़स्ट, तो यह हमारा डे बन से हमारे देश की भी पॉलिसी है और हमारी भी पॉलिसी है, पहले लू कैस था, मैंने आकर के तो एक इस कहा, लेकिन इसमें दूसरा, आज दुनिया के सेंकरों मिल दूर भी कोई देश है, उनको लगता है कि भारत की प्रगति में हमारा कोई बेरिफिट है, तो परडोसी को नहीं देखेगा, आज परडोसी सबसे ज़्यादा खूश है, क्योंकि भारत उनके सबसे वाप कोई परडोसी ज़्यादा नहीं है कि जिसके अमने मज़नी की हो, नेच्नल गलिविटी, कोई ऐसा देख नहीं है, अब जब नेपाल में भुक आपकाया, फर्स्ट रिस्पॉंडर हम थे, स्री लंका में बहुत बड़ा क्राइसिस आया, उस क्राइसिस के समाई, सबसे हो, वो हम से बहुत अपिक्षाएं करते हैं, और पॉजिटिव अर्थ में मैं कहता हूं, अच्छे रूप में देखते हैं, और भारत ने भी कहा है, कि भी हम हमारे सभी देशों को परोशियों को सक्तिशाली और सम्रुद्य देखना चाहते हैं, आपने दूस्ती का हाथ मॉल्डीज ये भी आते हैं, और यहां पर कटाक्ष है, अगर आप बात करें, तो इसके लिए सुधार की, उसमें उनकी अंदरुनी राजरी की मुहत पूर है, भारत और उन देशों का समंधों से जादा उनका इंटरनल पोलिटिक्स के लिए कुछ चीजे जरूरी है, जी, ये भी कहती है कि a strong Modi means democracy starts sliding, मतलब लोगतंत्र के लिए खत्रा है अगर Modi ji और strong हो जाएंगे, लेकिन भारत में कुछ और ही है, वही रेटिंग, वही agencies कहते हैं कि लोग जो है वो खुश है कि Modi ji अगर strong हो जाएं, तो उन ही के रेटिंग ये कहते हैं, आप इस बाने में क्या कह पहली बात है कि उनकी terminology क्या है और उनके इस conclusion पर आने का आधार क्या है, ये अपने आप में research का भीशा है, लेकिन मैं ये समझ नहीं पाता हूँ, कि जिस देश में 6 लाग पंचायत हैं, चूने हुए लोगों से चलती हो, दुनिया में कोई दोईस ऐसा है जहाँ 6 लाग पंचायत हैं, और नियमित रुप से चुनाव जहाँ होते हैं, इतने राज्या, अनेक पार्टियों की सरकार हैं, महारे देश में सायद ही कोई ऐसी पुलिटिकल पार्टिय होगी, जो कहीं सत्ता में दाफो, तो ये सब होने के बाउजीत बगर ये कहना, कि सर्वसत्ता अधिस के बन रहा है, तो ये तो मुझे लगता हैं, उनको जानकारियों का भाव है, दूसरा, अगर मोधी सर्वसत्त अधिस के रूप में रहता हूं, तो जी ट्वेंटी में मेरी अगल बगल में ही कर्या है, मैंने तो राज्यों के बाज्यों क्योंकि देमो करेक्टर है ये बारा, मोधी जी एक मैं मधधर अफ देमोक्रसी, इसकी दुनिया में गुंजब कर रहा हूं, तो उनको क्वेस्टन से वापस भारत लाया गया, ये एक दिल्धे लाने वाला किस्ता था, इसमें आपने रोकने के लिए पर्सनल हस्तक्षेप किया था, पर्सनल इंटर्वेंशन किया था, ये सुनने में आया है, तो इसके बारे में कुछ बताएंगे? देखिए, युक्रेन की चर्चा चला जादा हुई एक लापस, लेकिन मैं तवजा से ऐसे कई घटना है, अगर आपने एक सुष्वा स्वराज जी का इक इंटर्व हुए, आप देखिए, कि कैसे यमन में से हमने हिंदुस्तान के लोगों को लाए, और साओधी किंग के सुष्माजी ने अपने इंटर्व में सारी चीजे कही हुए है, भारत की रिक्वेस्ट पर एक प्रियेड रहता था, जिस प्रियेड में बंबारिंग नहीं होता था, और उस समय हम हवाई जहाज में हमारे लोगों को निकाला है, यह मन से करीब 5,000 लोगों हम लाए थे, उ सबीनाते भी इतना ही गनिष्मन ने नाता रहा है, दोनों राष्पती ये साथ मैं मेरा रहा है, मैं पबलीकिली राष्पती पुतिन को कह सकता हूं, इउद्धा समय नहीं है, मैं उक्रेन को भी कह सकता हूं, पबलीक लिए, कि बाटड़ीप के रास्ते पर ही जाना और इसके करण मेरी क्रेडिबिलिटी है। और जिब मैंने कहा भी भारत के इतने लोग, अबारे नवर्यजवान फशे हुए हैं। और मुझे आपकी मदद चही है। और मैं आप क्या व्रवसा करते हैं। तो भी मैंने बताए मैंने इतनी इतनी व्रवसा की है। आप इतना मेरी मदद की है। और भारत के तिरंगे की ताकत इतनी थी, कि विजेशी व्यक्तिकी भी भारत का तिरंगा हाथ में रखता था। तो उसके लिए जगा मिल जाती थी। तो मेरा तिरंगा ही मेरी गारांटी बन जाया था। मुदी जी में डुमेस्टिक पॉलिटिक्स पे वापस आती हूँ, एक सवाल है इलेक्टोरल बॉंड्स के बारे में, राहुल गांदी जो हैं वो हर भाशन में कहते हैं और विपक्ष के निता भी कहते हैं कि इसमें धानली हुई है, आपकी पार्टी के लोग भी कहते हैं कि अगर गलती है, अगर इसमें कोई गुझाइश है इसके सुधार में तो वो कर सकते हैं, क्या ये गलत फैसला था इलेक्टोरल बॉंड्स का? पहली बात है कि हमारे देश में लंबे अर्शे से चर्चा चली है, कि चुनाव में काला धन, ये बहुत बड़ा खतरनाख खेल हो रहा है, देश के चुनाव को काले धन से मुक्ति मिले, इसके लिए कुछ करना चें़, ये चर्चा लंबे समय से चल रही है। चुनाव में घर्टो होता ही होता है, कोई इंकार नहीं कर सकता है, मेरी पाटी भी करती है, सब पार्टिया करती है, तेकर पैसे लोगों सरे लेने हैं, सब पार्टिया लिती है मैं चाहता था कि हम कुछ कोशिश करें कि इस काले धन से हमारे चुनाव को कैसे मुक्ती मेले, टांस्परन से कैसे आए, एक प्रामानिक पवित्र विचार मेरें में में था, रास्ते खोज रहे थे, एक छोटा सा रास्ता मिला, वही पुरुना है रसाम ने उस समय भी क्लेम न आए, प्रामें डिबेट टेख लीजिए, हमने कैसे कैसे काम किया, जैसे हजार और दो हजार के नोट खतम करती है, चुना में बड़े-बड़े मातरा में ट्राविलिंग करते हैं, क्यों? कि ये काला धन खतम हो, हमने सुप्रिम कोटे कहा था कि बीस हजार रुपिय तक, प कानून बना कर नियम बना करके, बीस हजार को ड़ेजर कर दिया, क्यों? क्यों कि मैंने ही चाहता था कि ये कैस वाला कारोबार चले, फिर मैंने कहाए कि एलेक्टरल बांड, कि जो पार्टी अपना सिक्रसी मैंटें करना चाहती है, होता था क्या? जैसे हम पहले बीजेपी म पैसा लेंगे देगा है, ये टाय किया तो सब व्यापारी लोग हमें आ करके कहता है हम हुम चेक से दे ही नहीं सते हम हम लिछ कहंघी है, हमा हम लिखना पड़ेगा हम लिखेंगे तो जो सरकार है वो देखेगी धिफेगए कि ये विपर्श को इतने वारी दिक्कत आई थी, बैसे नहीं थी और हम नियम लगा के बैठेते हैं, कि हम चेक्से लेंगे, देने को तेहार थे चेक्से देने के इम्मत नहीं थी, तो यह सारी चीजों का पुछे प्रता था, तो मैं रगा है, तो हम रगा है, तो हम रगा है अशा है, अब देखिए, इलेक्टोरल बॉन नह होते हैं, तो किस व्यवस्ता में ताकत है को ढूंड के निकालते हैं, कि पैसा कहां से और कहां गया, यह तो इलेक्टोरल बॉन की सकसे स्टोरी है, कि इलेक्टोरल बॉन थे, तो आपको ट्रेल मिल रहा है मनी का, कि किस कंपने ने दिया, कैसे दिया, कहां दिया अब उसमें अच्छा हुआ बुरा हुआ वह विवात का भीशे हो सकता है इसकी चर्त्य हूँ मुझे जो चिंता है मैं यह कभी नहीं कहता हूं कि निर्णे में कोई कमी नहीं होती है निर्णे तो चर्टा कर सुखते हैं सुधारते हैं इसमें भी सुधार के लिए बहुत सम्भागा है लेकिन आज हम पुरी तरह काले धनकिव तरफ देश को धकेल दिया है और इसलिए मैं कहता हूं सब लोग जब बात में इमानदारी से सोचेंगे सब लोग पस्ताईगे अब देखिए इलेक्टोरल बॉंड का भी विश्रस्ताजी का जूट चल रहा है कुल देश में तीन हजार कंपनियों ने इलेक्टोरल बॉंड दी है उसमें तीन हजार में 26 कंपनियां ऐसी है जिन पर कारिवा जब लगा उस समय बॉंड खरीदा कोई जोड सकता है इसको अगर बॉंड खरीदा लोगे जोड रहे उसकी विश्रताई है कि यह जो 16 कंपनियों ने बॉंड खरीदा उसमे थर्टी सेवन पैसा एमाउंट बीजेपी को डोनेशन में बिलेगे तीन हजार में बीजेपी के विरोधी पार्टीयों को मिली अगर पूरे जोड़े जाये तो मैं यह 16 कंपनियों जिसको एडी, CBI, कोई न कोई उसमय एक्शन भी हुआ और बॉंड भी निकला 37 परसंट एमाउंट बीजेपी ने, 63 ओपोजिशन को क्या एडी रेड करें और ओपोजिशन को डोनेशन देने का कारकमबर करें क्या बीजेपी ऐसा करेगी? इसका मतलब कि 63 परसंट पैसा विपक्ष के पास जाए और आप आरो खंपल लगाएं लेकिन उनको गोल मोल बोलना है और भाग जाना है हम ट्रांसपेरेंसी की बात करते हैं तो विपक्ष कहता है कि ED, CBI, IT सारे के सारे इदारे जो हैं इलेक्षिन कमिशन को भी जोडते हैं वो कि सारे इदायरों पर बीजेपी हावी है और लेबल प्लेइंग फिल्ड है ही नहीं मतलब अलरेडी मेकिन दग्राउंड की इलेक्षिन जो है वो फैर नहीं हो सकता इसमें एक भी कानून मेरी सरकाने ने बढ़ाया उपरसे हमने तो इलेक्षिन में सुधार की एते हैं अज इलेक्षिन कमिशन बनता है तो अपोजिशन भी उसमें होता है पहले तो प्रदान मंत्री एक फाइल पे साइं करतके इलेक्षिन परिवार के साथ निकट जूड़े थे, ऐसे ऐसे लोग इलेक्शन कमिशनर बने थे, जो वहां से निकलने के बाद, राजसपा के मेंबर बने, उनकी सरकार के मिनिस्टर बने, ऐसे ऐलेक्शन कमिशनर बने थे, जो कॉंग्रेस के बाद में केंडिडेट बने, और इसलिए हम उस लेवल पे प्ले नहीं कर सकते, तो हमारा लेवल प्ले प्ले फे नहीं सकता, हम ऐसे बनी नहीं सकते, हम अच्छे रस्ते पर जाना चाहते हैं, उस रस्ते पर जाना नहीं चाहते हैं. दूसरी बात है, अखिर E-D-E, C-B-I कैसे बहुते? अपने कहावत है, नाच नजाने अंगन टेठा, और इसलिए कभी EVM का बहाना निकादेंगे कभी, बूलत है, पराजय के लिए वो कुछ रिजिनिंग अभी से सैट करने में लगेंगा, ताकि पराजय उनके खाते में नचर जाएंगे। वो के रहें लड़े कैसे आप या तो उपोजिशन लीडर्स को जेल में डाले हैं या फिर अगर वो आपकी पाटी में आगे तो सारे पाप धूल गए। कोई मुझे बता हैं और क्या यही ओपोजिशन लीडर उनके सरकार का लाते हैं या जेल कर डर है। डर तो पाप का होता है यह इमानदार को क्या डर होता है। मेरे हाँ भी तो उन्होंने मेरे होम मिनिस्टर सथको सब को जेल में डाल दिया था। दूसरा, E.D. की बाप करते हैं। आप गुजरास के बारे में कह रहे हैं जब आप मुख्यमंतरी था। अच्छा जो E.D. की बाप करते हैं। E.D. ने जितने केसिस किया उसमें से सिर्फ देश को समझना सिर्फ तीन परसंट ही पुलिटिकल लोग इन्वाल हैं। जिन पर एक केस हुए है। 97 परसंट जिनका राजनीते से कोई लेना देना नहीं। ऐसे लोगों को हुआ है जो कोई ड्रग मापिया है। कुछ अपसर हैं जो करप्शन करते हैं। कुछ अपसर हैं जो बेनामी संपत्ती बना के बैठे हुए है। 97 परसंट केस उन पर हुए है। जेलों में वो लोग गया है। अजब बजा देखिए। एडी एक स्वतामत संसा को काम कर देना चाहिए। नहीं करने जेना चाहिए। बनाई क्यों हुए। 2014 से पहले यह संपत्य एटेज करने का इडीको अधिकार है। 2014 से पहले उन्होंनेश सिर्फ 5,000 करोड रुपी के संपत्य एटेज की। कॉण रोपता था इडीकोड और किसके लाबमें काता है। मेरे कालखन में गलत काम करने वालों की एक लाग करोड रुपीश की संपत्य अटेच हुई है, कई देश की जनता का पैसा नहीं है, दूसरा आकड़ा तो आप और हैरार हो जागी, ट्वेंटी फोर्टिन पहले, इसी इडी ने देश में से 34 लाख रुपीश, 34 लाख रुपी में आजा इतना पैसा, स्कूल बैग में आजाए, पिछले दस साल में हमने 2200 करोड रुप्या कैस जब तक किया है, कहां 34 लाख, कहां 2200 करोड, 34 लाख रुपिया एक बैग में आ जाता है, में 2200 करोड रुप्या सीब करना है, तो वो हाथी का छोटा सा ट्रक आता है, ना, सब्तर ट्रक लगेंगे, तब जाकर रुप्या, इतना रुप्या हमने, इडी ने हमारे कालखन में आ, इसका मतलब यह है, कि इडी सही काम करनी है, कैस पकड़ाए में, लोग पकड़े ने, कैस भी पकड़ा है, और मेरा यह कमिटमेंट है, मैं यह कन्विंस हूँ, कि प्रस्टाचार ने देश को तभा करके रखा है, हमें देश में से प्रस्टाचार के खिलाब लड़ाए लड़नी चाहिए, पूरी ताकत से लड़नी चाहिए, और यह मेरा ब्यक्तिक अदूप से मेरा यह कन्विक्शन बना हुआ है. कि अखोड़ा बहे भी है कि जब यह इंटरनाशनल कंपनी भारत आएंगे तो क्या भारत में नौकरियां होंगी नहीं होंगी इन दोनों पर पूछना चाहिए, पहली बात है, एलन मस्क मोदी के प्रस्वन सक है, वो अपनी जगाह पर है, मुल था, वो भारत के प्रस्वन स है, और मैं अभी उनको मिला ऐसा नहीं, मैं 2015 में उनकी फैक्टरी देखे गया, वो कहीं बाहर थे, तो स्पेशली अपने सारे कारकम कैंसल करके, वो वापिस आये, मुझे सब चीजे खुजने अपनी फैक्टरी में दिखाई, और उनका वीजन क्या है, वो मैं उनसे समझा, मैं अभी गया, तो दुबारा भी उनको से मिला था, और अभी वो भारत आने वाले भी है, देखिए भारत में पिछले दस साल में, दुनिया भर से हर खेत्र में पुझी निवेश हो रहा है, अब हमारा EV market, electric vehicle का market, कितना बड़ा बड़ा है, आपको जानकर के हरानी होगी कि कितना बड़ावाय है, लोग पकड़नी पाते है, 2014-2015 में, हमारे देश में, 2000 electric vehicle थे, 2000 BK थे, 2014-2015 में, 2000 electric vehicle थे, 2013-2024 में, 12 लाग electric vehicle थे हैं, कहां 2000 का 12 लाग, इसका मतले इसका मतले इसने बड़ा चार्जिंग स्टेशन का नेटवर्क बना है, परियावनन को बहुत बड़ी मदद मिली है, यहने एक प्रकार से, और उसको लेकर कि हमने आप पे पॉलिस्टी का रूप दिया है, हमने दुनिया को कहा है, भारत बहुत तेजी से हीवी पे जा रहा है, इतना ही नहीं, हम मैं चाहता हूं हिंदुस्तान में निवेश आना चाहिए, को कि भारत में भो चीजे जिसमें भले पैसा किशिगा भी लगा हो, पसिना मेरे देश का लगना चुग उसके अंदर सुगंद मेरे देश की मिट्टी के आनी चाहिए, ताकि मेर आप देश के नहुजवानों को रोजगार और मैं उसके लिए आप देखिए गूगल उसका बड़ा काम यहां कर रहा है सेमसंग यहां पर आया एपल बहुत बड़ी मात्रा में यहां पर आया हमार यहां बड़ोद्रा के अंदर एरकाप मेंडिफेक्टिंग के लिए काम शुडू हुआ सेमिकंड़क्टर के लिए अभी तो ताइवान के एक लीडर कावर अच्छा बयान भी आया याने हम हर क्षेत्रम है चाहते हैं लोग टेकलोजी टांसपर करें हम चाहते हैं लोग पुझी निवेश करें हम चाहते हमारे देश के नव जवानों को रोजगार मिले मैं यह अब मुझे मजूल नहीं है कि मेरा देश के गेहूN भाहर जाय और ब्रेहन भाहर से लो ब्रेट में बाहर ये अशा नहीं चाहूँगा。 ज़ो भी करूआ मेरे देश में करूँगा, मेरे देश के नव जवान लिए करूँगा. और मैं इसके लिए नितिया भी बनाता हूँ, हिम्मत के साथ बनाता हूँ, और लोग आभी रहे हैं, प्रोशा कर रहे हैं. प्रधार्मांत्री जी अंत में दो सवाल पूछना चाहूंगी, एक तो फर्स्टाइम वोटर्स, पहले बार जो महपदान करने वाले हैं, उनके लिए आपका क्या संदेश है, और दूसरा जो इमानदार मध्यम वर्गिय करदाता है, ओनिस्ट मिडल क्लास टैक्सपेयर, मिलि इसके साथ साम्मेंटेनियस कि इसका भविष्री जुड़ा हुआ है, जो आज 20 साल का है, वो 2047 में, उसकी पुरन जिन्दी का इक अलखन है इक प्रकार से, तब वो 40, 45, 50 का होगा, मतलब ये भारत के विक्सित भारत बनने की प्रक्रियार, उसकी जिन्दी की प्रक्रिया द सबसे बड़ा बेनिफिस्टरी बनने होगा है, ये बात मैं उसको सम्झा रहा हूँ, कि भई मैं तेरा भविष्र बना रहा हूँ, तुम मेरे साथ जोड़ जा हूँ, और मैं का मानता हूँ, को जोड़ेगा, दूसरा फर्स्टाम गोटर जो है, वो परंपरागत चीजों से वोड़ा जाता है, अब आप देखे, वीपस्का गोशना पत्रा हूँ, पूरी तरह जाए एक प्रकार से वीपस्का गोशना पत्रा हूँ, बेश्का जोशना पत्रा है, तेस्के जो फुर्स्टाम बोटर है, या प्छले दिन की उमर पचीश से कम है, उनके भविष्को क्या करना है पूरा अगे अनालीज करो है तो सबसे बड़ा नुक्षान ये जो देश के पचीज साल की उमर से कम उमर वाले लोग हैं उनके भविश को रौंदने वाला उनका एकानोमी पुरोग्यम की बर्बाद हो जाएगा मुझे उनकी जिन्गी बनानी है मैं देश में इन अखरन इन्दीन ओ ररजिस्टे नुट हो फिस्ट्रोग रगॉर्ट है पाटन के यंग जनरिशन को लगता है रह मारी जिन्गी पट रह है आज डेटा मेरे देश का एकना सस्ता है मैं जानता हूमेरेदेश के आर्थिगूप से नुचान हुरा है लेकिन सस्ता डेटा का प ए градर हे जाते हैं आँ ड़िप ही लौहँट जाऊंग आमे हैं कई आपक्चांस भार् इंड होते हैं यहररत इंदर हो बारत अवयरे हैं इतना सस्ता डेटा हे एक रख़ा है है आज बेठास्टा हुठा होने लोगरा ठीकम है रखी लॉर्णीन ह 될 तेलिमेडिसीन में, यह जो हमने इन चीजों पर कंट्रोल करके रखा, इसका बहुत बड़ा लाब बड़ा है, मेरा रिवोलिशन हो रहा है, और जो मिल क्लास टैक्सपेयर है, उसके लिए, जो जहां तक टैक्सपेयर है, सचमुझ में टैक्सपेयर का सब्मान होना चाहिए, आए दीन रस्ते चलते हर टैक्सपेयर को गाली देते रहेगे, तो देश कैसे चलेगे, यह मैं समझ नहीं आता हूँ, यह किस सोच का पढ़ना है, देखिए क्या बड़ावाया है, मैं टैक्सपेयर की भाद करूँ, पिछले दस वर्स में, इतर फाइल करने वाले की संख्य दो गुने सःधिन होगे, पहले चार करोड से भी कम लोग आएटिय रफाइल करते हैं, आज आट करोड से ज्यादा लोग आएटियर फाइल कर रहे था Tax Collection तीन गुना बढ़ोतरी हुई है मतलब पहले जो Net Tax Collection होता था वो 11 लाग करोड पर होता था आज Net Tax Collection 34 लाग करोड रुपे हो रहा है यह क्यों हो रहा है? उसको भरोसा है कि वो जो पैसा दे रहा है वो सही जगा पर उप्योग हो रहा है विकास के काम चोरी लूट फार्ट में रहा है इसलिए वो विष्वात के कारण देने के लिए आ गया है दूसरा साथ लाख रुपे तक की income per tax हमने माप कर दिया है जो पहले दो ढ़ाई लाग को एटका हुआ था साथ लाख रुपे कमाई तक कोई tax नहीं देना है फिर भी मेरे यह tax बढ़ रहा है और इसलिए मैं मानता हूँ मैं तो हर tax payer का रुदेशा अभारवर्ट करता हूँ क्योंकि जो मुझे सपने पूरे करने हैं उसमें tax payer जो धन दिता है उसी से होने वाला है और मैं मानता हूँ देश की प्रगति के लिए करदाताओं की संध्या बढ़नी चाहिए और करदाताओं कर बोज कम होना चाहिए इस मुल्भूत फिलोस्वी तरफ में आगे बढ़ना चाहता हूँ जैसे और मैं तो करदाताओं से प्राफना भी करूँगा कि देश के खाते विक्षीद भारत के लिए करदाता क्या कर सकता है मैं उनको कहूँ गा कि आप कम से कम तीन लोगों को जो टेक्स नहीं देते हैं उनको प्रेडित करो कि वो टेक्स देना शुरू करें हर टेक्स बेर सिर्फ तीन लोगों को प्रेडित करें фильмaran « और हम उनको सम्झाता हूं हुघ जो मैं गरीब का घर मनाता हूं उसमें जो हीत लगती है किसे नगी हीत ही है इसका जो पुन्य है ने परिवार उसमें जो रहता है जो पुन्य शंतौस्वत पन्य उस तैक्स पेड को लिछाता है किसी गरिव को मैं जब मुपत राशन देता हूं, जब खाना पका करके अपने बच्चों को खिलाता है तब वो कोई टैक्स पेर सोचें कि हाष्ष मैंने टैक्स दिया था तो भूका बच्चा खाना का रहा है उसको टैक्स देने का आनन्द आएगा और इसलिए मैं टैक्स पे मेरे पैसों से यह हो रहा है यह बहुत बड़ी आवश्यक्ता है और मैं बार बार कहता हूं कि यह जो गरीब के घर के थाली है उसका संतोस का जो पुन्य है उसका हख़दार कोई है तो देश का टैक्स पेर है मोडी जी चुनार के दौरान आप में वक्त में काला और हम से इतनी सारी बाते के उसके लिए धन्यवाद बहुत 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 धन्यवाद आपको और मेरे देश वास्यों से यह फस्टाइम बोटर्स को मेरी अपील है कि देश के नाम बोट कीजिए और उनको को राजनिति को कहूंगा मैं सभी पुलिटिकल पार्टी के बरकर्स को भी कहना चाहूंगा कि गर्मी बहुत है दूप में सभी पार्टी के बरकर दौट रहे हैं मैं सभी पार्टी के बरकर बहुत पानी पीजिए बहुत पानी पीजिए दौडिये बहुत दौडिये लेकिन पानी बहु तो सुबह जल्दी जल्दी मदान कीजिए और लोकसंत्र के उत्सव के रुपए चुनाव को मनाएं यही मेरी प्राथ्था होगी देश्टार्चों को अगली चुनाव सभडी है और वन नेशन वन इलेक्षिन आपने सही मुनणबदा उठаться नेशन वन इलेक्षिन हमारा कमिट्मेंट है हमने पारल्मेंट में भी बोला हुआ है पुम्ने कमिटी भी बनाई थी के चुम् Boulder भी आया था तो one nation, one election के समद्ध में देश में बहुत लोग पॉन बोर आये हैं, सबी दनलों ने, बहुत लोग निसमें जो कमिटी को अपना सुझाव दिये हैं, बहुत ही positive सुझाव आये हैं और बड़े innovative सुझाव आये हैं, और देश का बहुत बड़ा लाब होगा अगर हम इस report को बेल आइकन दमाएं और देखते रहें, स्रेश्ट फार्थ